प्रिय छात्रों नमस्कार, निवास क्लासेज में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको वर्ग छः का गणित prashnawali 13.2 का प्रश्न संख्या चार से हल करके बताएंगे। तो दोस्तों पिछले वीडियो में हम आपको प्रश्न संख्या एक से लेकर तीन तक का सॉल्यूशन बताए थे, ठीक है। तो आज की वीडियो में प्रश्न संख्या चार से बताएंगे। तो जैसा कि प्रश्न संख्या चार में आप यहाँ देख सकते हैं, प्रश्न चार में है कि एक दस सेमी गुना बारह सेमी आयताकार कागज के टुकड़े में दो वर्ग सेमी के कितने टुकड़े काटे जा सकते हैं, प्रयोग करके जांचिए, ठीक है। ये आपको समझना है। तो चलिए इसको कैसे हल करते हैं, इस प्रश्न का उत्तर कैसे देना है, हम आपको कॉपी पे हल करके बताते हैं। तो जैसा कि प्रश्न में लिखा था, आयत की लंबाई 10 सेंटीमीटर और आयत की चौड़ाई 12 सेंटीमीटर। दोस्तों प्रश्न को आप दोबारा देख सकते हैं जैसा कि प्रश्न में दिया था। आप यहाँ देख सकते हैं कि एक दस सेमी गुना बारह सेमी का आयताकार कागज के टुकड़े, आयताकार मतलब समझ रहे हैं दोस्तों, आयताकार का मतलब एक लंबाई दिया हुआ है और एक चौड़ाई दिया हुआ है, ठीक है। तो इसी को हमने लिखा है आयत का लंबाई और इसको लिखे हैं चौड़ाई, ठीक है। तो ये चीज़ को आप समझ गए। अब यहाँ से आपको पहले क्षेत्रफल निकाल लेना है, ठीक है। तो पहले क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो अब यहाँ से आपको क्या करना है, आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगाना है, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ लंबाई और चौड़ाई का मान दे रखा है, बस आपको मान रख के गुना कर देना है, ठीक है। तो लंबाई का मान कितना है दस, तो यहाँ आपको दस देना है, गुना चौड़ाई का मान कितना है बारह, तो बारह, ठीक है। उसके बाद ये सभी मान क्या है सेंटीमीटर में, तो आप चाहें तो यहाँ सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसको गुना करना है, तो बारह गुने दस करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस, ठीक है। बारह दस के एक सौ बीस सेंटीमीटर वर्ग, चूँकि दो सेंटीमीटर है, दो सेंटीमीटर वर्ग में आएगा, ठीक है। आप यहाँ पे इसीलिए साइन लगाएगा चूँकि बराबर का नहीं, ठीक है। तो ये है आपका क्षेत्रफल है। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, प्रश्न को दोबारा आप देख सकते हैं। प्रश्न को आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जैसा कि दिया गया है कि 10 सेमी गुना बारह सेमी आयताकार कागज के टुकड़े में दो वर्ग सेमी के कितने टुकड़े काटे जा सकते हैं, प्रयोग करके जांचिए। बस आपको ये समझना है। तो दोस्तों आयत का क्षेत्रफल निकल के आ गया कितना, 120 वर्ग मीटर, ठीक है। तो आप यहाँ चीज़ को समझ सकते हैं कि दो वर्ग सेमी में इसको बांटना है, ठीक है, मतलब एक सौ बीस बटा दो करना। तो उसको किस तरह से भाषा में लिखना है और उसको जांचना है, चलिए हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो आप इसको इस तरह से लिखिएगा कि 120 सेंटीमीटर वर्ग वाले आयताकार कागज़ के टुकड़े में दो वर्ग सेंटीमीटर वर्ग के काटे जाने वाले टुकड़ों की संख्या 120 टोटल मान आया था इसका आयत का क्षेत्रफल, ठीक है। तो 120 और दो भाग काटने को बोला गया है, उससे भागा दे देना है, ठीक है। जब काटिएगा तो साठ टुकड़े होंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि आप प्रश्न संख्या चार अच्छे प्रकार से समझ गए। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से प्रश्न संख्या पाँच को हल करेंगे। प्रश्न संख्या पाँच में है, एक कमरे के आयताकार फर्श की लंबाई 6 मीटर 50 सेंटीमीटर। दोस्तों यहाँ लंबाई दिया गया फर्श का, ठीक है, और फर्श की चौड़ाई यहाँ दिया गया कितना, दो मीटर 50 सेंटीमीटर। तो इस फर्श पर 10 सेमी गुना पाँच सेमी के टाइलें बिछाने का खर्च ज्ञात कीजिए। मतलब इस पर टाइल्स बिछाना है तो उसका खर्च क्या होगा ये आपको ज्ञात करना है। जबकि एक टाइल की कीमत पाँच रुपया, ठीक है। तो पहले आपको ज्ञात करना है कितने टाइल्स लगेंगे और कितने टाइल्स के कितने रुपए लगेंगे, क्योंकि एक टाइल की कीमत पाँच रुपये आ रही है। तो पहले टाइल की निकाल लेते हैं, ठीक है, कि कितने टाइल्स लगेंगे, उसके बाद ज्ञात करेंगे कि पाँच रुपये की दर से कितने टाइल्स लगेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले हम यहाँ पे प्रश्न को अच्छी तरह से लिख लेते हैं प्रश्न के अकॉर्डिंग, ठीक है।
तो दोस्तों जैसे
जैसा कि प्रश्न में लिखा गया था, फर्श की लंबाई छः मीटर पचास सेंटीमीटर, यहाँ फर्श की चौड़ाई दो मीटर पचास सेमी, ठीक है। इस तरह से हमने यहाँ पे लिख रखा है। दोस्तों यहाँ मीटर में और यहाँ भी मीटर में और ये सेमी में है, तो मीटर को चेंज कर लेते हैं सेमी में, ठीक है। तो आपको पहले क्या लिखना है, छः, ठीक है। छः मीटर को चेंज करना है सेंटीमीटर में, तो मीटर एक मीटर बराबर क्या होता है, सौ सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, तो आप जानते हैं, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, मीटर बदलेगा सौ में, ठीक है। और ये पचास सेमी है तो प्लस में पचास कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसको गुना करेंगे तो 600 प्लस पचास करेंगे, ठीक है, तो कितना होगा, साढ़े छः सौ, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ सेमी में लगा हुआ था, ठीक है, तो आप यहाँ सेमी भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ हो जाएगा दो मीटर है, तो दो गुना यहाँ भी बदलेंगे तो हो जाएगा कितना, सौ, और ये प्लस में पचास सेमी रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं। जब इसको गुना करेंगे तो कितना आएगा, दो गुना सौ करेंगे तो दो सौ, प्लस में पचास करेंगे तो अढ़ाई सौ, ठीक है। तो यहाँ लिखना है क्या, अढ़ाई सौ। उसके बाद सेमी लगा हुआ था, इसलिए यहाँ भी आपको सेमी लगा देना है।
आपको
फर्श की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात हो चुकी है। अब यहाँ से आपको ज्ञात करना है फर्श का क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं फर्श का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ आपको मान देना है फर्श का क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई होता है, ठीक है। तो लंबाई निकल के आया कितना, 650, तो यहाँ क्या लिखना है, 650, ठीक है। उसके बाद यहाँ क्या गुना का साइन लगाना है, ठीक है। उसके बाद चौड़ाई है, तो चौड़ाई का मान निकल के आया कितना, अढ़ाई सौ, तो यहाँ क्या लिखना है, अढ़ाई सौ, ठीक है। उसके बाद इसको गुना करके लिखना है। दोस्तों जब गुना कीजिएगा तो दो गुना दो जीरो हो जाएगा पहले, तो जीरो डबल जीरो, ठीक है। उसके बाद पैंसठ गुना पच्चीस, ठीक है। जब इसको गुना कीजिएगा तो ये आएगा सोलह दो पाँच, ठीक है। तो दोस्तों फर्श का क्षेत्रफल निकालना सीख गए हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको प्रश्न को पुनः देखना पड़ेगा कि प्रश्न में क्या बताया गया था, ठीक है। दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग इन सभी का मान ज्ञात हो चुका है, तो यहाँ से अब आपको ज्ञात करना है दस सेमी पाँच सेमी की टाइलें बिछाने का खर्च, ठीक है। इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको टाइल्स की क्षेत्रफल निकालना है। तो दोस्तों इसका लंबाई हो जाएगा दस और चौड़ाई हो जाएगा पाँच सेमी, तो यहाँ से क्षेत्रफल आराम से निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको ज्ञात करना है कितने टाइल्स लगेगी और क्या कीमत लगेगी, ठीक है। तो इस तरह से लिख लिया है, टाइल की लंबाई 10 सेमी और चौड़ाई 5 सेमी, ठीक है। इसलिए टाइल का क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुने चौड़ाई। दोस्तों लंबाई का मान यहाँ दे रखा है कितना, 10 सेमी, तो आपको लिखना है 10 गुना चौड़ाई का मान कितना है, 5 सेमी, ठीक है। इसलिए यहाँ हो जाएगा 5 सेमी, ठीक है। क्योंकि सेमी लगा हुआ है दोनों में सेमी है तो आप लिख सकते हैं। दोस्तों इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, दस पच्चे पचास, इसलिए टाइल्स का क्षेत्रफल आ जाएगा पचास सेंटीमीटर वर्ग, क्योंकि सेमी सेमी सेंटीमीटर वर्ग होगा, ठीक है। तो ये तो निकल के आ गया, आपको इसका हो जाएगा टाइल का क्षेत्रफल हो गया एंड यहाँ से फर्श का क्षेत्रफल भी हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ ज्ञात करना है उसकी टाइल्स की लागत, ठीक है। तो टाइल्सों की संख्या हमें ज्ञात करना है, इसलिए आपको यहाँ लिखना है टाइल्सों की संख्या बराबर, यहाँ पे आपको ज्ञात करना है लिखकर, ठीक है।
इस तरह से आपको लिखना है, टाइल्स की संख्या पर होता है फर्श का क्षेत्रफल बटा टाइल्स का क्षेत्रफल। क्योंकि आपको इस तरह से करना है तभी तो आपको ज्ञात होगा टाइल्स की संख्या कितना निकलेगा, ठीक है। तो फर्श का क्षेत्रफल दोस्तों यहाँ पे निकाल रखे हैं इतना, उसके बाद टाइल्स का क्षेत्रफल हो जाएगा तो आप इसके लिख सकते हैं। तो टाइल्स का क्षेत्रफल यहाँ निकाल चुके हैं, ठीक है, और ये आपका फर्श का क्षेत्रफल है, तो मान बैठाइए, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा कितना, सोलह दो पाँच डबल जीरो बटा टाइल्स का क्षेत्रफल के अनुसार ये हो जाएगा पचास, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, आप यहाँ से पाँच से भाग इसमें दीजिएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कितना आएगा, तो आप यहाँ लिख सकते हैं तीन, तीन पच्चीस पंद्रह, दो पाँच, और ये जीरो से पूरा पूरी कट जाएगा, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं बत्तीस पचास, ये इसका संख्या निकल के आएगा। तो दोस्तों अब आपको पुनः प्रश्न को देखना है। तो दोस्तों प्रश्न में देख सकते हैं कि टाइल्सों की संख्या निकल के आ चुका है। अब आपको यहाँ ज्ञात करना है टाइल की कीमत। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि एक टाइल लगाने की कीमत पाँच रुपया हो रहा है, तो सभी टाइल्स में कितना होगा, बस आप उसमें क्या करना है कि क्षेत्रफल में गुना कर देना है। तो दोस्तों इस तरह से लिखिएगा कि बत्तीस सौ पचास टाइलों की कीमत, तो एक, एक टाइल्स की कीमत पाँच रुपया था, बस इसमें गुना कर देना है, ठीक है। जब इसको गुना कीजिएगा तो इसका राइट आंसर आएगा सोलह दो पाँच जीरो रुपया, ठीक है। आप इसको गुना कर लीजिएगा, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये भी प्रश्न आप अच्छी प्रकार से समझ गए। तो इसी तरह से प्रश्न संख्या छः को हल करेंगे। तो जैसा कि प्रश्न संख्या छः में आप देख सकते हैं कि एक टेबल की ऊपरी आयताकार तल की लंबाई दो मीटर और चौड़ाई 0.5 मीटर है। दोस्तों ये प्रश्न तो काफ़ी आसान है, जिस तरह से आप समझ सकते हैं कि यहाँ दिया गया है कि आयत की लंबाई दो मीटर और चौड़ाई 0.5 मीटर है, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप समझ गए, बाकी आगे प्रश्न समझना है। इसी तरह से लिखा हुआ, इसे पूरी तरह सनामाइका से ढकने का खर्च रुपये में ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पहले तो आप उसको ज्ञात कीजिएगा, उसके बाद आपको ज्ञात करना है यहाँ पे सनामाइका ढकने का खर्च, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि जबकि सनमाइका की कीमत एक सौ अस्सी रुपये प्रति वर्ग मीटर है, मतलब एक वर्ग मीटर का एक सौ, एक सौ अस्सी रुपया लगता है। तो चलिए पहले हम वहाँ से ज्ञात कर लेते हैं आयताकार का क्षेत्रफल, ठीक है, तभी आप इसको अच्छी प्रकार से ज्ञात कर पाइएगा। तो दोस्तों जैसा कि प्रश्न संख्या छः में लिखा हुआ था उसी तरह से यहाँ पे हमने लिख रखा है कि टेबल की लंबाई दो मीटर, टेबल की चौड़ाई 0.5 मीटर, ठीक है। यहाँ पे समय के बचाने के लिए दोस्तों यहाँ पे डॉट का निशान लगा देंगे, ठीक है। इसी तरह से टेबल का ऊपरी तल का क्षेत्रफल अब यहाँ से निकालना है। तो दोस्तों ऊपरी तल का हो जाएगा क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई, चूँकि ये आयत का ही है, ठीक है, इसलिए आयत का क्षेत्रफल ही लगाएगा, तो लंबाई गुणे चौड़ाई। तो दोस्तों लंबाई का मान यहाँ और चौड़ाई का मान यहाँ, बस मान रख के आपको हल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मान रखिएगा तो हो जाएगा लंबाई का मान दो गुना चौड़ाई का मान जीरो पॉइंट पाँच मीटर लगा हुआ है, तो आप यहाँ मीटर भी लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जब इसको गुना कीजिएगा इसका राइट आंसर आएगा वन पॉइंट जीरो मीटर वर्ग, ठीक है। इस तरह से आप लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट आपको ये ज्ञात हो चुका है, मतलब टेबल की ऊपरी तल का क्षेत्रफल ज्ञात हो चुका है। तो सनमाइका का खर्च आपको ज्ञात करना है, ठीक है। इसलिए यहाँ आपको लिखना है सनमाइका का खर्च बराबर, ठीक है।
तो जैसा कि प्रश्न में दिया गया था, एक वर्ग सनमाइका का कीमत हो रहा था एक सौ अस्सी रुपया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सनमाइका का खर्च निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि टेबल के ऊपरी तल का क्षेत्रफल टोटल निकल के आया है वन पॉइंट जीरो मीटर, यानी कि इसको एक बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए लिखा है कि सनमाइका का खर्च हो जाएगा एक सौ अस्सी, ठीक है, जहाँ के दिया गया है बुक में, ठीक है। गुना एक करेंगे, जब गुना कीजिएगा तो एक सौ अस्सी, मतलब सनमाइका का खर्च आएगा कितना, एक सौ अस्सी। तो ये आपका जो है राइट आंसर है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि प्रश्न संख्या छः भी आप अच्छी प्रकार से समझ गए, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरह से प्रश्न संख्या सात को हल करेंगे। तो जैसा कि प्रश्न संख्या सात में है, एक दीवार की लंबाई तीस मीटर और ऊंचाई दो मीटर है, तो दीवार पर पुताई करने का खर्च ज्ञात कीजिए, जबकि पुताई का खर्च पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर। दोस्तों प्रति वर्ग का मतलब होता है एक वर्ग प्रति मीटर का दे रहा है, ठीक है, यानी कि एक वर्ग मीटर का दे रहा है कितना, पचास रुपया, मतलब इतना लेता है एक वर्ग पुताई करने का, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि इसका पहले टोटल क्षेत्रफल निकालना है, उसके बाद कितना लगेगा उससे आपको क्या करना है, गुना करना है उस आंसर में, ठीक है। तो ये समझ गए। तो चलिए इस प्रश्न के अकॉर्डिंग पहले कॉपी पे अच्छी तरह से प्रश्न को लिख लेते हैं, उसके बाद आपको हम समझाते हैं कि इसको कैसे हल करना है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आपको भी अपने कॉपी पे इस तरह से लिख लेना है, जैसा कि प्रश्न में दिया गया था दीवार की लंबाई तीस मीटर, दीवार की चौड़ाई दो मीटर, ठीक है। तो दीवार का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो दोस्तों दीवार का क्षेत्रफल मतलब आयत का क्षेत्रफल, ठीक है, तो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, बस आपको ये दोनों मान रखना है, ठीक है। तो बस लंबाई का मान यहाँ तीस, ठीक है, उसके बाद गुना चौड़ाई का मान दो, उसके बाद मीटर लगा हुआ है तो आप मीटर भी लगा सकते हैं इस तरह से, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ गुना करना है, जब इसको गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, तीन दूना साठ, इसलिए हो जाएगा साठ सेंटीमीटर मीटर दोस्तों, तो मीटर वर्ग हो जाएगा, ठीक है, मीटर वर्ग लगा दीजिए, या आप लिख भी सकते हैं। तो इस तरह से इसका क्षेत्रफल आ गया है, ठीक है। अब आपको ज्ञात करना है, ठीक है, जो बताया गया है कि पुताई में खर्च कितना लग रहा है। दोस्तों प्रश्न को आपको पुनः देख लेना होगा, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये चीज़ तो ज्ञात हो चुका है। अब दीवार की पुताई करने का ज्ञात करना है, जबकि पुताई खर्च इतना लग रहा है, यानी कि पचास रुपये प्रति वर्ग मीटर लग रहा है, मतलब आपको लिखना है पुताई करने का खर्च, ठीक है। तो कितना लगेगा चलिए हम आपको बताते हैं, क्योंकि क्षेत्रफल ज्ञात हो चुका है, ठीक है। अब आप अब आपको यहाँ लिखना है पुताई का खर्च, ठीक है, पुताई करने में कितना खर्च लगेगा ये आपको ज्ञात करना है। तो जैसा कि प्रश्न में दिया गया था पुताई करने के लिए पचास रुपया लग रहा था, ठीक है। तो बस क्षेत्रफल में क्या कर देना है, गुना कर देना है। तो पचास गुना और ये कितना निकल का है साठ, तो यहाँ लगा देना है साठ। जब इसको गुना कीजिएगा तो कितना आएगा एक जीरो दो जीरो, मतलब दो जीरो छः पाँच तीस, इतना, मतलब आपको यहाँ इसलिए लगाना है, ठीक है, बराबर का निशान नहीं लगाना है। मतलब यहाँ इसका आएगा तीन हज़ार रुपया आएगा पुताई करने का खर्च, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ कि प्रश्न संख्या सात भी आप अच्छी प्रकार से समझ गए हैं, ठीक है। तो इसी तरह से अगले प्रश्न को हल करेंगे। तो प्रश्न संख्या आठ में है छः पॉइंट पाँच मीटर लंबाई एवं चार पॉइंट जीरो मीटर चौड़ाई वाले आयताकार एक भूखंड पर 1.5 मीटर भुजा वाली वर्गाकार फूलों की दो क्यारियां बनाई गई है, ठीक है। तो भूखंड के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दोस्तों यहाँ आयत भी दिया गया है और वर्ग भी दिया गया है, जैसा कि यहाँ देख सकते हैं। तो इन दोनों से ही आपको ज्ञात करना है। तो चलिए इसको कैसे हल करते हैं, बारीकी बारीकी से हल करना है, ठीक है। तो पहले प्रश्न को अच्छी तरह से लिख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग आपको अपनी कॉपी पे इसी तरह से लिखना है, जैसा कि हमने यहाँ पे लिख रखा है कि आयताकार भूखंड की लंबाई 6.5 मीटर, जैसा कि प्रश्न में दिया था, और आयताकार भूखंड का चौड़ाई बराबर चार मीटर, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल दोस्तों हो जाएगा लंबाई गुने चौड़ाई। बस अब आपको यहाँ मान देना है, ठीक है। तो लंबाई का मान छः दशमलव पाँच, ठीक है, गुना चौड़ाई का मान चार। अब आपको इसको गुना करना है, ठीक है। जब गुना कीजिएगा तो पाँच चौक बीस, ठीक है, उसके बाद छः चौके चौबीस, दो छब्बीस, इतना पॉइंट लगा हुआ है तो एक संख्या के पहले पॉइंट लगा देना है, मतलब कि कितना आएगा, छब्बीस आएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मीटर मीटर है तो ये मीटर वर्ग हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं मीटर वर्ग इस तरीका से, ठीक है। अब दोस्तों ये आयताकार निकल कर आ गया है, तो अब आपको ज्ञात करना है क्या, दो वर्गाकार का क्षेत्रफल, ठीक है। तो चलिए क्षेत्रफल भी हम ज्ञात कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि प्रश्न में दिया था वर्गाकार क्यारी का भुजा 1.5 मीटर, ठीक है। तो यहाँ से क्षेत्रफल निकाल लिए, भुजा स्क्वायर होता है दोस्तों वर्ग का, ठीक है, इसलिए इसका भुजा निकल चुका है, इसलिए आपको ज्ञात करना है अब शेष भूखंड का क्षेत्रफल। तो दोस्तों आयत का क्षेत्रफल में घटा देना है दो वर्ग का क्षेत्रफल, इसलिए हमने लिखा है आयत का क्षेत्रफल, जो कि यहाँ देख सकते हैं माइनस दो वर्ग का, तो दो गुना करना है कितना, वर्ग के क्षेत्रफल में, ठीक है। उसके बाद गुना करके यहाँ पे क्या किए, घटाया, तो इसका शेष आएगा कितना, इक्कीस पॉइंट पाँच मीटर वर्ग, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। दोस्तों आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से प्रश्न संख्या नौ को हल करेंगे। तो दोस्तों प्रश्न संख्या नौ में है, एक टाइल की माप छः सेमी गुना पाँच सेमी है, ठीक है। तो तब पता करें कि दिए क्षेत्रों को पूर्णतः ढकने के लिए कितने टाइलों की आवश्यकता होगी। क्षेत्रों की माप निम्नानुसार है, जैसा कि देख सकते हैं ए और बी में जहाँ यह दिया गया है, मतलब ये बारी बारी से यहाँ पे दो चीज़ का मान दिया गया है, ठीक है। पहला तो एक टाइल का दिया गया है और दूसरा ए और बी दूसरा प्रश्न में दिया गया है। तो ये चीज़ को पहले आपको अलग निकालना है और ये चीज़ को आपको अलग निकालना है, यानी कि दोनों का क्षेत्रफल आपको अलग अलग निकालना है। तो कैसे हल करना है, क्या पहले निकालना है, ठीक है। तो चलिए इसको पहले हम आपको बताते हैं कि इसको कैसे हल करना है, ठीक है। तो पहले प्रश्न के अकॉर्डिंग जो मान दिया हुआ है इन सभी में सभी को अच्छी तरह से लिख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि प्रश्न में दिया गया था टाइल की माप छः गुने पाँच सेमी, ठीक है। तो उसी पे हमने क्या मान रखा है कि टाइल का क्षेत्रफल लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है, छः गुना पाँच सेमी जो दिया था वो छः लंबाई हो गया, ठीक है, और चौड़ाई पाँच हो गया। इसी तरह से इसका क्षेत्रफल निकाले तो तीस सेंटीमीटर वर्ग आ चुका है, ठीक है। तो जैसा कि प्रश्न में दिया गया था ए में लंबाई डेढ़ सौ सेमी और चौड़ाई एक सौ बीस सेमी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ भी दिया गया था, तो ये चीज़ को ढकने यानी कि ढकने का अर्थ मतलब दोस्तों कि फर्श की हो जाएगा क्षेत्रफल, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे दोस्तों हमने हल कर रखा है कि फर्श का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुने चौड़ाई। अब यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई का मान देकर यहाँ पे इसका सोल्यूशन निकाल लिए, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा अट्ठारह हज़ार सेंटीमीटर वर्ग, ठीक है। इसके बाद प्रश्न में बताया गया था टाइलों की संख्या निकालने के लिए, इसलिए आपको यहाँ लिखना है टाइलों की संख्या बराबर फर्श का क्षेत्रफल, ठीक है, बटा टाइलों का क्षेत्रफल। तो दोस्तों फर्श का क्षेत्रफल ये रहा है आपका, ठीक है, और टाइलों का क्षेत्रफल ये रहा। तो बस ये दोनों को मान रख के आपको आंसर ज्ञात कर लेना है। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, कि फर्श का क्षेत्रफल अठारह हज़ार और टाइलों का क्षेत्रफल तीस, तो काटे हैं एक जीरो से एक जीरो, तीन से काटिएगा इतना को तो छः सौ आएगा, ठीक है। यानी आप कह सकते हैं कि टाइलों का जो संख्या आएगा छः सौ टाइलों की संख्या आएगा, ये जो है आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों इसी तरह से प्रश्न बी में भी आप देख सकते हैं।
तो नेक्स्ट।
प्रश्न बी में क्या है, 145 सेमी और 30 सेमी। दोस्तों जिस तरह से प्रश्न ए को आप हल किए हैं उसी तरह से प्रश्न बी को भी आप हल कर सकते हैं, जैसा कि इसमें देख सकते हैं। दोनों ही प्रश्न सेम है, जो मान यहाँ दिया गया है उसी मान को आपको यहाँ रखना है और ये मान को प्रूफ करना है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये प्रश्न आप समझ गए, तो आप बी को भी अच्छी प्रकार से आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है।